हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं पैंथर ने शिकार के लिए लगाई छलांग, खुद हो गया बिजली का शिकार पाली में रानी थाना शेतर में पचलवाडा गाउ में मंगलवार रात को शिकार के लिए छलंग लगाने वाला पैंथर खुद बिजली का शिकार हो गया इस घटना में पैंथर और बंदर की मौत हो गई बुद्वा सुब ग्रामीनों की इस पर नजर पढ़ने के बाद यहाँ बाद गाओं में आग की तरह फैल गई सुचना मिलने के बाद SGM वो वन विबाक के अधिकारी मौके पर पहुच गए ग्रामीनों ने बताया की रानी के पचलवड़ा गाओ के सरद में रात दाई बजे एक पैंथर घूम रहा था रात को वह पैड़ पर बेटे एक बंदर का शिकार करने के लिए पैड़ पर चड़ा उसे देख बंदर ने पैड़ से चलांग लगाने की कोशिश की पैंथर ने भी उस पर चलांग लगा दी लेकिन पैंथर पेड से गुजर रही 11 केवी की बिजली की तारों में फज गया साथ ही बंदर भी इस करण के संपर्क में आ गया और दोनों की मौत हो गई वन विबा के अधीकारी पैंथरों बंदर का शव वन का रेले ले गए है जहां पोस्ट मौटम के बाद दोनों के शव को SDM की उपस्तिती में आपके हवाले कर दिया जाएगा पाली से जागरुक टीवी की रिपोर्ट